नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S four G study for goals में मैं सुभाष वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज दिनांक है 28 मार्च 2021 और आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 27 एवं 28 मार्च 2021 से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण Jharkhand Current Affairs जो कि JPSC एंड JSSC के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को एडवांस में हैप्पी होली। आज होली का दिन आप अच्छे से मनाइएगा। अब चलिए देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों कि सब जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी प्रतियोगिता की विजेता कौन सी टीम रही है? ऑप्शन है दोस्तों झारखंड, हरियाणा, पंजाब या बिहार। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए झारखंड। आइए इससे जुड़ी हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों झारखंड के बालकों ने जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी प्रतियोगिता में मेजबान हरियाणा को हराकर पहली बार गोल्ड जीता है, इसको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ दोस्तों हाल ही में झारखंड के सिमडेगा में आयोजित सब जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी प्रतियोगिता में हरियाणा ने झारखंड की टीम को हराया था। दोस्तों साथ ही साथ हमारे लिए एक रोचक तथ्य की बात यह होगी कि इन दोनों प्रतियोगिताओं में मुकाबले पेनल्टी शूटआउट तक गया और महिला में हरियाणा तो पुरुष में झारखंड की टीम विजेता रही। दोस्तों जब बात खेल और खिलाड़ियों से संबंधित हुई है तो मैं आपको एक वीडियो सजेस्ट करना चाहूँगा जो हमारे YouTube channel S four G study for goals पे ऑलरेडी अपलोड की हुई है। वह वीडियो है दोस्तों जयपाल सिंह मुंडा का बायोग्राफी। यह वीडियो आप जरूर देखें, हमारे चैनल पे मिल जाएगा। हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के साथ साथ आपको इस वीडियो के पीडीएफ में भी इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों यह रहे हमारे जयपाल सिंह मुंडा। यह फोटो मैंने झारखंड रांची स्थित स्टेट म्यूजियम से ली हुई है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे दूसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन का अध्यक्ष किन्हें चुना गया है? ऑप्शन है दोस्तों आर के आनंद को, मधुकांत पाठक को, हरभजन सिंह को या सुरेंद्र दुबे को। तो दोस्तों इसका सही option option number A R K Anand को। आइए इससे संबंधित मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। दोस्तों जे ओ ए यानी कि झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन के चुनाव की घोषणा हाल ही में की गई, जिसमें अध्यक्ष के लिए आर के आनंद तथा महासचिव के रूप में मधुकांत पाठक को चुना गया था। तो इन दोनों नामों को आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे तीसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड की राजधानी रांची में आयोजित बीसवीं सब जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता की विजेता किस राज्य की टीम रही है? ऑप्शन है दोस्तों हरियाणा, झारखंड, मणिपुर या मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इसका सही option option number C Manipur. दोस्तों आइए इससे संबंधित मैं आपको एक्सप्लेनेशन बता दूं। दोस्तों हाल ही में झारखंड की राजधानी रांची में आयोजित बीसवीं सब जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता की विजेता मणिपुर की टीम रही। साथ ही साथ उप विजेता मध्य प्रदेश की टीम रही। साथ ही साथ एक और चीज़ याद रखें कि तीसरे स्थान पर तमिलनाडु इस प्रतियोगिता में रहा है। दोस्तों यह जो प्रतियोगिता है खेलगांव स्थित ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव इंडोर स्टेडियम में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा था, इसको ध्यान रखना है। खेलगांव दोस्तों झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है, लालपुर चौक से दो तीन किलोमीटर की दूरी पे। साथ ही साथ दोस्तों इस प्रतियोगिता की जो टीम रही है, जो विजेता और उपविजेता, उनको पुरस्कार जो है झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री बन्ना गुप्ता के द्वारा दी गई है। तो झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री का नाम भी आपको याद रखना है, बन्ना गुप्ता जी। चलिए बढ़ते हैं हमारे चौथे प्रश्न की ओर। आज का हमारा चौथा प्रश्न दोस्तों कि हाल ही में संपन्न झारखंड सब जूनियर बॉक्सिंग प्रतियोगिता विजय का विजेता कौन सा जिला रहा है? ऑप्शन है रांची, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम या पूर्वी सिंहभूम। तो दोस्तों इसका सही option option number A Ranchi. आइए इससे संबंधित मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे दूं। दोस्तों हाल ही में राजधानी रांची के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय में आयोजित सब जूनियर झारखंड बॉक्सिंग प्रतियोगिता के बालक तथा बालिका दोनों ही वर्गों में रांची जो है पहले स्थान पर रहा है, तो इसको ध्यान में रखना है दोस्तों। यह जो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी है दोस्तों, यह झारखंड की राजधानी रांची में स्थित मोराबादी ग्राउंड के समीप ही है। साथ ही साथ दोस्तों इसी प्रतियोगिता के जूनियर वर्ग के में बालकों में पूर्वी सिंहभूम तथा बालिका वर्ग में टाटा बॉक्सिंग सेंटर पहले स्थान पर रही है, तो इसको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज के पांचवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा पांचवा प्रश्न क्या है दोस्तों, हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा कुपोषण से निपटने के लिए शुरू की गई S double A M A R summer का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन है दोस्तों, option number A strategic action for elevation of malnutrition and anaemia reduction, option number B है state action for elevation of malnutrition and anaemia reduction, और ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों supreme action for elevation of malnutrition and anaemia reduction. तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number A strategic action for elevation of malnutrition and anaemia reduction. आइए इससे संबंधित मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे दूं। दोस्तों एनीमिया से पीड़ित महिलाओं और कुपोषित बच्चों की पहचान करने के उद्देश्य से S double A M R अभियान की शुरुआत की गई है, इसको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे छठे प्रश्न की ओर। आज का हमारा छठा प्रश्न दोस्तों, शिखर को छूते ट्राइबल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इसके ऑप्शन से ऑप्शन नंबर है संदीप मुरारका, ऑप्शन नंबर बी है मुदिता चंद्र और ऑप्शन नंबर सी है अभिषेक आनंद और ऑप्शन नंबर डी विनोद बिहारी महतो। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए संदीप मुरारका। आइए इससे संबंधित मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स दे दूं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों हाल ही में झारखंड के राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू के द्वारा पांच पुस्तकों का लोकार्पण किया गया, जिनमें जमशेदपुर के संदीप मुरारका की पुस्तक शिखर को छूते ट्राइबल्स भी एक है। अब आइए कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तकें तथा उनके लेखक के नाम जान लेते हैं। तो दोस्तों प्लाजिका एवं विजन टेक्निक जो पुस्तक है यह विनोद बिहारी महतो के द्वारा लिखा गया है। दूसरा दूसरा जो हमारा बुक है दोस्तों महात्मा गांधी विचारधारा और वर्तमान युग में प्रासंगिकता मुदिता चंद्रा के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है higher education in India prospective dimension Abhishek Anand के द्वारा लिखा गया है। और नेक्स्ट है दोस्तों कि मिहिर अर्थ कथा सुनाओ डॉक्टर ममता बनर्जी के द्वारा लिखा गया है।
तो इसको ध्यान में रखना है। साथ ही साथ मैं आपको कुछ एडिशनल अन्य बुक और उनके लेखक के नाम दे देता हूं दोस्तों। तो मंत्रमुग्ध उत्पल दत्ता के द्वारा लिखा गया है, डार्क हॉर्स नीलोत्पल मृणाल के द्वारा लिखा गया है, a plan that actually works Anahad Prasad के द्वारा लिखा गया है, and civil war pathology of war terrorism in India Dev Prakash Marwah के द्वारा लिखा गया है। दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि वेद प्रकाश मारवा का झारखंड से क्या संबंध है। नेक्स्ट बुक है दोस्तों शादी का सपना विक्की सिंह के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट बुक है दोस्तों the great Indian tea and snacks जो शॉर्ट स्टोरी है कृतिका पांडे के द्वारा लिखी गई है। The secret of the Plamo code Razi Ahmad के द्वारा लिखी गई है। एक से तीन सौ पैंसठ राकेश रमन सर के द्वारा लिखा गया है, राकेश रमन रार के द्वारा लिखा गया है, तो इसको ध्यान में रखना है। ये सारी डिटेल्स जो है पीडीएफ में अटैच कर दी गई है, पीडीएफ प्राप्त करके इन्हें पढ़ लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे आंसर ऑफ द डे की ओर। आज का हमारा आंसर ऑफ द डे है दोस्तों कि सर्वेक्षण 2020 में 100 से कम यूएलबीस वाले राज्यों में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है। ऑप्शन है उत्तराखंड, झारखंड, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, ये ऑप्शन थे। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी हमारा प्यारा झारखंड। चलिए बढ़ते हैं अब आज के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की ओर। तो दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि लावालौंग अभ्यारण्य, लावालौंग अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है। आपके पास चार विकल्प है दोस्तों, लातेहार, रांची, पश्चिमी सिंहभूम या चतरा। इन चार ऑप्शंस में आपको एक सही ऑप्शंस, करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और दोस्तों आपको बताना है कि लावालौंग अभ्यारण्य जो है झारखंड के किस जिले में स्थित है, लातेहार में, रांची में, पश्चिमी सिंहभूम में या चतरा में। अंततः दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, सबसे पहले तो आप सभी लोगों को यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें तथा आपके अगर कोई क्वेरीज है तो आप हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम में message करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ यह रहा हमारा टेलीग्राम, फेसबुक तथा ट्विटर का यूजर नेम। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप हमारे व्हाट्सएप तथा टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तथा इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे मोबाइल नंबर eight nine eight six double seven two seven double three पे अपना नाम और आप किस ज़िले से बिलोंग करते हैं हमें message करें। तत्पश्चात आपको हमारे व्हाट्सएप तथा टेलीग्राम ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा, जहां पे दोस्तों आपको इस वीडियो का पीडीएफ, चैनल पे आने वाले प्रत्येक वीडियो के लिंक, साथ ही साथ न्यूज़ पेपर और अन्य चीज़ें जो हमारे द्वारा प्रोवाइड की जाती है आपको बिल्कुल फ्रीली मिल जाएगी। दोस्तों इस होली के पावन अवसर पर आप सभी लोग, मैं आशा करता हूं कि अपने अपने घरों में होंगे। इस होली के पावन अवसर पे जो दोस्तों हमारे हिंदू कल्चर में न्यू ईयर के तौर पे मनाया जाता है, यह हमारे लिए नया साल ही होता है। इस पावन अवसर पे दोस्तों आपके Ranjit Sir अभी भी ड्यूटी में है और मैं अभी भी रांची में ही हूँ। हम दोनों भाई घर नहीं गए, हम अभी भी तत्पर लगे हुए हैं। मुझे बार बार दोस्तों याद आता है सफीन हसन का वह इंटरव्यू जब वह youngest IPS officer of the India बने थे। उन्होंने कहा था दोस्तों, एक बात कही थी उन्होंने कि वह हर एक चीज़ जो आपके पढ़ाई के बीच आती है उससे आप दूरी बना ले, आप दूरी कतई बना सकते हैं। तो इस बात को ध्यान रखते हुए दोस्तों हम दोनों भाई समाज के प्रति और आप लोगों के प्रति और खुद के प्रति भी तत्पर हैं और हम लगातार प्रयास कर रहे हैं कि आपके लिए बेहतर चीज़ लाएं और खुद के लिए भी बेहतर करें। आप निरंतर हमें सपोर्ट करते रहें, Study4Goals आपके लिए बहुत कुछ करता रहेगा।
और अंततः जय हिंद, जय झारखंड, जय भारत।